नमस्कार दोस्तों, सेहत और जिवेंसेली में आप सभी का स्वाजात है गुलाब जल का प्रयोग हरवल चाय के रूप में भी किया जाता है अपने दिन की सुरुवात गुलाब जल से बनी चाय के साथ करें इसे रोज टी भी कहा जाता है यह चाय ना केवल आपकी सुबा को एक सुगंधी सुरुवात देगी बलकि चाय में मवजूद एंटी ऑक्सिडेंट से आपकी तवचा पूरे दिन हाइडरेट और कोमल बनी रहेगी इसमें विटामिन A, B, 3, C, D, E होता है इसे तवचा जवा और चमकदार बनती है इसे गले की खराज ठीक करने के लिए भी पिया जा सकता है यह विटामिन C के सबसे अच्छे सुरुतों में से एक है जो इम्यून सिस्टम के लिए भी अच्छी होता है इसे बनाने की विधी एक कप गर्म पानी ले इसमें आप गुलाब की छोटी छोटी दस कलियो को 5-7 मिनट तक डाल कर रखे फ्लेवर अधिक चाहिए तो पानी में गुलाब को अधिक देर तक रखे इसमें एक बदाम और दाल चीनी के छोटे छोटे टुकुडे भी काट कर डाल सकते है स्वात के लिए इसमें चीनी या दूट डाल सकते है पर इसे प्राग्रतिक रूप में ही पिया जाये तो बेहतर रहता है तो दोस्तों अगर यहां वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करे, कमेंट करे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे अब मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद